विदान सबाद चुनाओं में करारी हार्ज हिलने वाले शिवराज के करीबी पूर मंत्री को बीजेपी आला कमान ने बड़ी जिम्मेदारी देदी दिल्ली बुला लिया गया है जी हां कौन है वो शिवराज का करीबी नेता और कौन है मतप्रदेश सरकार का पूर मंत्री जिने अब सेंट्रल में कैमिनिट मंत्री का दरजा हासिल होगा मैं बात कर रहा हूं अंतर सिंग आर्या की मत्प्रदेश सरकार में कई बार मंत्री रहे अंतर सिंग आर्या लेकिन किस्मत एसी थी कि 2023 में बीजेपी की लहर के बावजूद वह अपनी परंपरागत सीट सेंधवा से चुनाव हार गए लेकिन बीजेपी आला कमान ने MP के इस क्योंकि इस्ततिक और सुधारने के लिए जवाबदारी दिये हैं अभी एक दो रोज में जाएंगे हम अंदिली पद बार ग्रण करने के बाद में हमारी आगे की कारी योजना बनेगी क्योंकि यह सवेधानिक पद है इसको बड़े गरिमा ढंग से काम करने का आउसर मुझ प्रदेश में जितने वी वर्षे तक में राजनिती कमिक के अंदर में जो काम किया चाहे चेतर का मामला हो प्रदेश का मामला हो कि जनता का काम कैसे होना चाहिए विछेशकर आदिवाशी समाज के प्रति मेरी हमेशा तलब रही है कि यार कि इस समाज को कैसे उपर उठाना चीए तो एक बड़ी जिम्मेदारी मिल गई है अंतर सिंग आरिया को वो भी विधान सभा चुनाओ हरने के बाद आपको बता दूँ कि बढ़वानी की सेंधवा सीट पर अंतर सिंग आर उनके परिवार का काफी प्रभाव रहा है पहले पिताजी कई बार चुनाओ जीतती रहे और लेकिन बीजेपी आला कमान ने दिल्ली में बैठने वाली जिम्मेदारी देदी यानि अनुसूची जनजाती आयोका राष्टी अध्यक्ष बना दिया इसमें आपको बता दूं सेंट्रल केबिट में इसका दरजा मिलेगा एक बड़ी जिम्मेदारी देदी पार्टी की त चुनाओ हारने के बाद ऐसा नहीं होता कि पार्टी तुरंट इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दे लेकिन इनको दे गई और जैसा मैंने आपको बताया कि मत्प्रदेश सरकार में कई बार मंत्री रहे अंतर सिंग आ रहे और शिवराज की करिवी माना जाता है लेकिन अब चुनाओ हारने के बाद बीजेपी अला कमान ने भरोसा जताया है और जिम्मेदारी दे दी है बड़वानी से आप तक ख़बर पहुंचाई है जैद है मदने आप देखते रहे नहीं करें